दोस्तों, आज हम बची हुई रोटी से ऐसा नाश्ता बनाएंगे जिसमें ना तो उबले आलू की ज़रूरत है, ना घंटों मेहनत करने की। 5 मिनट में आप इन्हें आसानी से बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी व कुरकुरे लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने दो बची हुई रोटी ली है। अक्सर सुबह या शाम रोटी बनाने के बाद कुछ रोटियां बच जाती हैं, उन्हीं से आज हम ये नाश्ता बनाएंगे। तो चलिए अभी हम इनको साइड में रख देते हैं और आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक थोड़े बड़े साइज के कच्चे आलू को छील कर ले ली है। इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो इसके लिए छोटे छेद वाले जाली का इस्तेमाल कीजिएगा, जिससे कि इनके लच्छे छोटे-छोटे निकलें। आलू को मैंने कस ली है। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक कप बारीक कटा हुआ पालक। पालक की जगह मेथी या बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ले सकते हैं। आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने नमक ली है। दो चुटकी हींग ऐड करेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं, पालक भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे बेसन। यहाँ पर मैंने एक आलू के लिए आधा कप बेसन ली है। एक टेबल स्पून सफ़ेद तिल डाल रहे हैं, इससे नाश्ते में बहुत ही बढ़िया क्रंच आता है। अब इसमें पानी डालेंगे और इसका एक घोल तैयार करेंगे। तो पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा और इसका एक थोड़ा गाढ़ा घोल तैयार कर लीजिएगा। देखिए इस तरह से। तो ये हमारा आलू बेसन का घोल तैयार हो गया। अब फटाफट से हम नाश्ता बना लेते हैं। तो इसके लिए हम एक रोटी लेंगे, इसे चॉपिंग बोर्ड या प्लेट के ऊपर रखेंगे और इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो रोटी को मैंने चारों तरफ से काट कर निकाल ली है और इसे चौकोर कर लिया है। अब हम इसके पतले पतले स्ट्रिप काट लेंगे। आप चाहें तो रोटी को चौकोर, गोल या तिकोन शेप में भी काट सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। मैंने इसे इस तरह से पतला पतला लंबा लंबा काटा है। और दोस्तों, यहाँ पर आप बासी रोटी की बजाय ताज़ी रोटी से भी ये नाश्ता बना सकते हैं। तो देखिए, दोनों रोटियों को मैंने काट कर तैयार कर ली है। अब एक रोटी की स्ट्रिप लीजिए, इसे आलू बेसन के घोल में डालिए और इसे घोल से अच्छे से कवर कर लीजिए और इनको इस तरह से हाथ से उठाकर गरम तेल में डालते जाइए। मैं इनको सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इसके लिए पैन में मैंने दो बड़े चम्मच तेल गरम कर ली है। इसमें एक एक करके ये स्ट्रिप डाल देंगे जितना कि पैन में आ जाए। और अब हम इनको मीडियम आंच पर गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे।
दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद देखिए ये एक तरफ से गोल्डन हो गए हैं, तो इनको हम दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट बाद देखिए ये दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी फ्राई हो गए हैं। इनका कलर सुनहरा हो गया है, तो अब हम इनको निकाल लेंगे। निकालते समय इनको थोड़ा तिरछा कर लीजिएगा, जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल पैन में चला जाए। इस तरह से ये बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं होते हैं और एकदम क्रिस्पी बनते हैं। तो यदि बच्चे ठंडी रोटी खाना पसंद नहीं करते हैं तो उन्हें इस तरह से गर्मा-गर्म ये नाश्ता बनाकर खिलाइए, बच्चे देखते ही चट कर जाएंगे। इसे बनाना जितना आसान है ना, खाने में ये उतने ही टेस्टी हैं। बहुत ही कम सामान में हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। इसे देखकर कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि इसे हमने ठंडी रोटी यानी बासी रोटी से बनाया है। ये इतने क्रिस्पी व टेस्टी लगते हैं। तो ये लीजिए, हमारा ये गर्मा-गर्म नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों, यदि आपकी भी रोटियां बची हुई हैं तो तुरंत फटाफट से ये नाश्ता बनाइए और सभी को खिलाइए। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आएगी। और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और रोज़ नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।